Hi everyone, welcome to my channel. आज हम एक बड़े बहुत ही बढ़िया टॉपिक के बारे में पढ़ेंगे, Power Saving कैसे किया जाता है textile Industries में। और Power Saving मीन्स ये कॉस्ट सेविंग भी डायरेक्ट अफेक्ट करता है, क्यों आपको मालूम है आजकल पावर कास्ट बहुत ज़्यादा होता है, लेबर कास्ट से बढ़ गया पावर कास्ट, अभी साढ़े आठ रुपया तक पर यूनिट पड़ता है। हम अगर Power Saving नहीं करेंगे तो इंडस्ट्री सर्वाइव नहीं करेगा, अपन को कोई भी फ़ायदा नहीं होगा। तो कोशिश करेंगे मिनिमम पावर खर्चा हो, वो मैक्सिमम प्रोडक्ट निकले, तब जाके अपन इंडस्ट्री मैनेज कर पाएंगे, चल, चल पाएंगे। तो उसके लिए अपना एक प्रयास है, देखिए कैसे कैसे अपन कर सकते हैं। मेन टॉपिक रहा पावर सेविंग्स। मिक्सिंग एरिया में अपन कहाँ कहाँ Power Saving कर सकते हैं। देखो मिक्सिंग एरिया में सबसे पहला पॉइंट है अपना take trial for hand tumbling. जैसे कोई कोई मिक्सिंग लगाते हैं ना, जहाँ पे हाथ में मटेरियल खुल जाता है उसमें ब्लेंडर का इस्तेमाल नहीं किया करेंगे। जैसे पॉलिस्टर फाइबर है, पॉलिस्टर को अपन हाथ से खुल देंगे चल जाएगा। जैसे कोम्बर स्लाइवर, तो इसको हाथ से तोड़ देंगे चलेगा। कार्डन स्लाइवर भी कटन का जो हाथ से तोड़ देंगे चलेगा। जहाँ पे हाथ से तोड़ने वाले काम है वो अगर कर देंगे अपना पावर बहुत बचत, बचत होगा। उसके लिए ट्रायल लेना पड़ेगा। अपन अगर ब्लेंडर का अवॉइड करेंगे और हाथ में ट्रायल करते कोई क्वालिटी का इफेक्ट तो नहीं पड़ता, क्वालिटी ख़राब तो नहीं होता, वो देखना है। मेरा हिसाब से हैंड टपलिंग में क्वालिटी अच्छा होता है, ख़राब नहीं होता। और इसमें देखिए हैंड टपलिंग अपना ट्राई करके लेना है। और mixing keep sharp eye to avoid shade off, ये भी एक बहुत बड़ा समस्या है। जैसे मिक्सिंग अपन लगाते हैं, अगर बराबर कंपोनेंट वाइज वजन करके नहीं डाले, मॉइस्चर चेक नहीं किए या कोई एक कंपोनेंट भूल गए तो मिक्सिंग शेड अप होता है। मेरा जो मिलाज का जो टॉपिक है ना, उसमें जा जाके देखिएगा शेड अप का क्या क्या कारण है। तो शेड अप होता है मतलब मटेरियल अपना फिनिशर ड्राइंग तक जाके वापस फिर पीछे डालना पड़ता है मिक्सिंग में। जो ब्लो रूम में चला, कार्डिंग में चला, मिक्सिंग में चला, ड्राइंग में चला, उसका पावर का जो खर्चा है वो बेकार हो जाता है, क्योंकि फिर से अपन मिक्सिंग बनानी पड़ती। तो avoid shade up, shade up नहीं हो उसके लिए पूरा ध्यान रखना पड़ेगा।
If required avoid extra tumbling. और देखिए कोई कोई मिक्सिंग होता है तो अपना मतलब दो टपलिंग के जगह एक टपलिंग में काम चल जाता है। ऐसे भी ट्रायल करते रहिएगा, जैसे अपन एक ब्लेंडर टपलिंग घटा देंगे तो एक ब्लेंडर का जो पावर खर्चा होता है वो कम हो जाएगा। और उसको करने के लिए वो स्पेशल कुछ रहता है, जैसे मतलब समझ लो 95% एक कलर का माल है, 5% दूसरा कलर का माल है, तो 95 है या 90-10 है, ऐसे हल्का शेड है या पूरा डार्क शेड है, वैसे केस में आप एक टपलिंग बाईपास कर सकते हो, मतलब एक टपलिंग में काम चल जाएगा। जैसे ब्लेंड होता है सत्तर तीस का मिक्सअप होता है या साठ चालीस होता है, पचास पचास होता है, ऐसे केस में आप बिल्कुल रिस्क नहीं लेना, उसमें डबल टपलिंग करना ही पड़ता है। तो कोशिश करें जहाँ पे ज़रूरत पड़ता है एक टपलिंग आप कैंसिल कर सकते हो। Avoid to use condenser unispray. और जहाँ पे समझ लो मिक्सिंग अपन कंडेंसर के थ्रू करते और कोशिश करो कंडेंसर अगर नहीं चले मैनुअली अपन हैंड टपलिंग करके काम चला चला लेंगे। मतलब जो मटेरियल ट्रांसपोर्ट कंडेंसर के थ्रू नहीं हो के मैनुअली हाथ में कटिंग करके लेके दूसरा बिन में डाल सकते, उसमें भी पावर बचत हो सकता है। और देखिए ये हो गया आपकी मिक्सिंग एरिया। उसके बाद आया ब्लोरूम कार्डिंग। सबसे पहले देखिए minimum minimise lap rejection percentage. ये क्या होता है, जैसे अपना ब्लोरूम में लैप बनता है ना, लैप का एक फिक्स लेंथ रहता है और फिक्स वेट रहता है, मतलब उसका हैंक बराबर आना चाहिए रैपिंग। अगर रैपिंग कम ज़्यादा रहता है, हल्का भारी रहता है, तो हम इसको रिजेक्ट कर देते हैं। और रिजेक्ट करने से क्या होता है, मटेरियल इतना मुश्किल से चला, लास्ट तक आया, फिर रिजेक्ट कर दिए, उसका पावर तो खर्चा हो गया लेकिन रिजेक्शन हो गया। तो उससे बढ़िया है लैप रिजेक्शन मिनिमाइज करें, जो मेंटेनेंस का सेटिंग करना जो करना, इसको ट्रायल करके मिनिमम रिजेक्शन करे, लैप रिजेक्शन ना बढ़े। Required beaters to run rest to bypass. समझ लो अपन एग्जाम्पल बता रहा हूँ, मतलब ब्लोर लाइन में बहुत सारे बीटर रहता है, अपन कटन किस टाइप का यूज़ करते हैं, समझ लो अपन बढ़िया क्वालिटी कटन यूज़ करते हैं, M C five cotton use करते हैं, तो उसमें ट्रास वगैरह कम रहता है, कचरा कम रहता है। या सहजिन का मटेरियल यूज़ करते हैं, सहजिन में भी ट्रास वगैरह कम रहता है। उस केस में आप देखिए अगर एक आध बीटर कोई बाई बाईपास कर सकते हैं, एक या दो बीटर बाईपास करके अपन क्वालिटी लेवल ख़राब नहीं होता, वो भी करके देखिएगा, क्योंकि बीटर एक दो फालतू चलाने से उतना पावर कस्ट बढ़ जाता है, फिर अपने लिए नुकसानदायक होता है।
और synchronize the blow room beaters stop and run time start time. तो क्या होता है सिंक्रोनाइज ऑफ ब्लो रूम, समझ लो अपना आ, एक बेरुआ क्लीन चल, चल रहा है, यूनिमिक्स कितना देर चलेगा, फिर उसी हिसाब से फ्लेक्सिकिन का जो बीटर है वो कितना मिनट चलेगा, इनका टाइमिंग रेशियो क्या है, वो सब चीज़ सिंक्रोनाइज करके चलना पड़ता है ताकि अपना क्वालिटी भी ख़राब ना हो, बीच बीच में बीटर वगैरह बंद भी रहे। जरूर स्पेशली यूनिमिक्स और फ्लेक्सिकिन का बीच में सिंक्रोनाइजेशन होता है, उसको मेंटेन करके चलेंगे तो कम से कम रनिंग में बढ़िया क्वालिटी निकलेगा। In case of polyester line centralise fan motor capacity to reduce, मतलब समझ लो एक कर्टन लाइन था, इसको अपन पॉलिस्टर लाइन में कन्वर्ट किए, पॉलिस्टर चलाने जा रहे हैं, तो उसमें कर्टन लाइन में जो फिल्टर का बहुत सारे ताम झाम रहता है, इतना ज़रूरत नहीं है, उसमें मिनिमम वेस्ट निकलता है। आप जैसे फ्लैट का, लिक्विड का, सबका कंपैक्टर एक ही जगह कर सकते हो, इतना वेस्ट निकलता नहीं, वो माइक्रो डस्ट रहता नहीं, फिल्टर वगैरह जितना कम से कम चला सकते हो चलाने का। वो कर्टन में जैसे पूरा हैवी सक्शन चाहिए, पॉलिस्टर में इतना हैवी सक्शन भी नहीं चाहिए, कम से कम सक्शन होगा चल जाएगा। जैसे फिल्टर में अस्सी एम्पियर का मोटर लगता है या सत्तर साठ बड़ा बड़ा मोटर लगता है, ऐसे इतना बड़ा नहीं चाहिए, उसको आप कम कर सकते हो, तीस चालीस एम्पियर का मोटर लगा के आप मैनेज कर सकते हो। To avoid card rolling, card loading क्या होता है, जैसे कार्डिंग मशीन में अपना देखना बीच बीच में सिलेंडर डफर के ऊपर मटेरियल मतलब पकड़ लेता है, मतलब चोकअप हो जाता है, प्लास्टिक जैसा बन जाता है। वो लोडिंग इसीलिए होता है, आपकी पीछे का जो एंटीस्टैटिक एजेंट जो तेल पानी डाला हुआ वो प्रॉपर नहीं है। तेल पानी कम होने से लोडिंग होगा या ज़्यादा होने से भी लोडिंग होगा। प्रॉपर तेल पानी रहेगा, बराबर चलेगा, लोडिंग नहीं होगा। लोडिंग होने से क्या होता है, कारीगर इसको एक घंटा दो घंटा खाली चलाएगा लोडिंग साफ होने तक, तो एक दो घंटा जो खाली चलाएगा उसमें आपकी पावर तक खपत होगा ही, तो उसमें नुकसान रहेगा। और लोडिंग का एक दूसरा कारण भी आपको बताना चाहता हूँ, चेंज ऑफ डैमेज वायर। समझ लो सिलेंडर वायर एक जगह प्याज जैसा दब गया या डफर वायर दब गया, जहाँ पे दबा हुआ वहीं मटेरियल पकड़ेगा, मटेरियल चिपक के रहेगा, तो इसको बार बार लोडिंग में आएगा। ये चौबीस घंटे में छः घंटा लोडिंग में गया तो छः घंटे का पावर बर्बाद हो गया, प्रोडक्शन निकलेगा नहीं। तो इसीलिए ऐसे कार्ड को आप तुरंत सही कराए, मतलब प्याज माउंटिंग करे या माउंटिंग करे, इसको पूरा सही करके चलाना। लोडिंग वाला कार्ड और उसमें लोडिंग रहेगा तो उसमें नेप्स वगैरह फुटकी जैसा मटेरियल के साथ पास होगा, क्वालिटी भी ख़राब करेगा, तो लोडिंग तो अवॉइड करें।
Optimize delivery speed to reduce minimum number of cards. जो कार्डिंग का स्पीड जैसे समझ लो ये एक क्वालिटी में अपन 160 तक जा सकते हैं तो 130 क्यों चलाएंगे, 140 क्यों चलाएंगे, मैक्सिमम स्पीड लेके चलेंगे। समझ लो अपन 10 कार्ड में अपना प्रोडक्शन टारगेट पूरा हो जाता है, अपन क्यों 12 कार्ड चलाएंगे या 11 कार्ड चलाएंगे। तो जितना मैक्सिमम स्पीड अपन ले सकते हैं, क्वालिटी को डिटरेट नहीं करके जितना स्पीड ले सकते हैं वो लेने का, नहीं तो अपना पावर कॉस्ट फिर बढ़ जाएगा। Avoid running cards on slow speed. देखना अब शिफ्ट चेंज के टाइम में या कभी कारीगर चाय पीने गया, नाश्ता करने गया, वो कार्डिंग का क्या करेगा, बिल्कुल इंचिंग वाला बटन दबा के चला जाएगा, बिल्कुल स्लो स्लो स्पीड में चलेगा, मतलब आठ दस एम पी एम में चलेगा और वो आधा घंटा एक घंटा ये लोग चला लेते हैं, इनका आदत पड़ी हुई कारीगर का, ये एक बैड प्रैक्टिस है। वो इसको कोशिश करें कार्डिंग कभी स्लो स्पीड में नहीं चले, चाहे शिफ्ट चेंज के टाइम हो या चाय ब्रेक हो या लंच ब्रेक हो या कुछ भी टाइम हो, स्लो में चलानी नहीं कार्ड। स्लो में चलाने के क्या प्रोडक्शन कम आएगा और पावर उतना ही खर्चा हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, अपना कार्डिंग तक गए थे, उसके बाद ड्रॉप में देखिए avoid running single side. Single side मतलब समझ लो अपन कभी ब्रेकर में दो डिलीवरी का है, कभी कभी माल नहीं मिला तो अपन बोलते हैं अरे एक साइड चला दे, एक साइड कभी नहीं चलाना, माल आने तक इंतज़ार करिए, दोनों साइड माल हो जाएगा तब चलाइए। सिंगल साइड चला के कोई फ़ायदा नहीं, फालतू में मोटर चलेगा, नुकसान रहता है, पावर लॉस होता है। Clean the machine in shift change. Shift जैसे स्टार्ट होता है उसे आधा घंटे के अंदर ही, मतलब तीन बजे चालू हुआ तो साढ़े तीन तक मशीन बहुत बढ़िया से सफाई कर देना, रोल सफाई कर देना, ताकि अगला आठ घंटा तक ब्रेकेज वगैरह कम रहेगा। और जितना ब्रेकेज कम रहेगा उतना मशीन इंचिंग कम करना पड़ेगा। इंचिंग में पावर कंजप्शन बहुत ज़्यादा होता है, तो वो सफाई होना ज़रूरी है। और कंट्रोल वेस्ट और स्लाइबर वेस्ट भी कंट्रोल करना पड़ेगा। ज़्यादा वेस्ट होगा वही वेस्ट जाएगा फिर पीछे, फिर पीछे मिक्सी में डालेगा, फिर वो मटेरियल जब आगे आएगा वो भी ब्रेकेज करेगा, तो प्रोडक्शन भी घट जाएगा और वो अपना वेस्ट बढ़ने से पीछे जाएगा, फिर फालतू की पावर खर्चा होगा। Optimize speed to maximum for better productivity. जैसे अपन ड्रॉप में समझ लो एक मटेरियल चला रहे, कार्डेड का मटेरियल चला रहे, अपन साढ़े पाँच सौ, छः सौ, सात सौ तक भी चला सकते हैं। तो उस केस में क्या करना, अपन स्पीड कम नहीं चलाना, स्पीड अपना ऑप्टिमाइज करके रखना, क्वालिटी ख़राब नहीं हो तब तक चलाना स्पीड, ताकि अपन कम से कम ड्रॉप में ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन ले सकते हैं। और वो ये नहीं रहेगा फिर प्रोडक्शन घट जाएगा, फिर आपकी पावर कॉस्ट बढ़ जाएगा। Do not अच्छा, run draft frame as per requirement, वही बात हो गया। प्रोडक्शन ज़्यादा आएगा तो आपकी ड्राफ्ट फ्रेम जितना ज़रूरत है उतना चलाना, ज़्यादा नहीं चलाना। और सिंपलेस्ट में देखिए, do not allow to run idle spindle. Simplest में देखना है, कभी कभी 120 स्पिंडल में 20-25 स्पिंडल आपके खाली स्पिंडल चलता है, कोई मेंटेनेंस फॉल्ट कारण हो या कोई प्रोडक्शन वाले की नेग्लिजेंसी हो, किसी भी कारण से आइडल स्पिंडल बिल्कुल नहीं चलाना। सिंपलेस्ट में आइडल स्पिंडल तो जीरो रहना चाहिए। सिंपलेस्ट में आइडल चलेगा तो दिक्कत आता है पावर की। समझ लो एक मटेरियल आधा चल रहा है और एक आधा खाली है, ऐसे भी नहीं चलानी, ऐसे चलाने से भी अपना लॉस जाता है। L R O time to minimise spread whole material uniformly. जैसे कोई मटेरियल खाली होने जा रहा है, इसको मटेरियल जितना बचा है एक बार सिंपलेस्ट बंद करके इसको पूरा माल यूनिफॉर्मली फैला दीजिए पूरा स्पिंडल के ऊपर, और पूरा स्पिंडल जैसे पूरा फैला दिया यूनिफॉर्मली, फिर चालू करो और कोशिश करो इसको एट ए टाइम फिनिश करने के लिए। एल आर ओ टाइम ज़्यादा लंबी नहीं करनी। Small lot set R S P can length to adjust at a time. जैसे ये क्या होता है, समझ लो 500 किलो का लाट लगा या 300 किलो का लगा, अपन ये वो कलर का माल पूरा सिंपलेस्ट में लड़ा तो 300 किलो में समझ लो 120 स्पिंडल का सिंपलेस्ट है, 300 में पहले 120 डिवाइड कर दो, कितना किलो पड़ा एक स्पिंडल प्रति, तो जितना किलो पड़ा उतना किलो का लेंथ आर एस पी में सेट कर लो, मतलब 120 डिब्बा निकल जाएगा, 120 डिब्बा सिंपलेस्ट में लग जाएगा, एक साथ खाली हो जाएगा। ये भी एक तरीका है ताकि लॉट रन आउट का लॉस नहीं आए। Set roughing for new count run minimum not full up, मतलब कोई नया काउंट चालू करते हैं अपन चार बोबिन चलाते हैं, कारीगर का आदत पड़ा रहता है, इसको पूरा फुल अप चला लेता है। फुल अप चलाने का नहीं है, अपना कम से कम पंद्रह परसेंट दस परसेंट चला लो, रैपिंग लाइक हो जाए तो उसके बाद फिर इसको बंद करके पूरा माल चालू करके चालू करना है। ऐसे कारीगर की आदत के कारण सिंपलेस्ट पे पावर लॉस होता है अगर फुल अप खाली पीली चला देता है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, रिम फ्रेम में आ गए। सबसे पहले देखिए रिम फ्रेम में avoid idle spindles. Idle spindle rim frame में कम से कम चले, आइडल स्पिंडल में चलेगा तो स्पिंडल घूमता रहेगा, प्रोडक्शन नहीं आएगा, प्रोडक्टिविटी लॉस होगा तो पावर कस्ट बढ़ जाएगा। और वो ऑप्टिमाइज स्पीड, स्पीड अपन ब्रेकेज को नज़र रखते हुए स्पीड ऑप्टिमाइज करना है, जो ज़्यादा से ज़्यादा स्पीड चल सकता है और प्रोडक्शन ज़्यादा आ सकता है, उसी हिसाब से स्पीड सेट करना। स्पीड कम नहीं चलानी, जितना ज़रूरत है चलानी पड़ेगी। और वो minimise end down, end down भी अगर ज़्यादा रहता है तब भी दिक्कत जाता है, प्रोडक्शन कम आता है, प्रोडक्शन कम आने पर पावर कस्ट बढ़ जाता है। तो एंड डाउन में ध्यान रखना पड़ेगा, एंड डाउन कैसे कम से कम रहे। Reduce breakage of ब्रेकेज आज लो आज पॉसिबल। रिम फ्रेम का ब्रेकेज भी कम से कम रखना पड़ेगा। समझ लो अपन स्टैंडर्ड ब्रेकेज साढ़े तीन परसेंट, तीन से साढ़े तीन तो उतना ही चाहिए, उससे ज़्यादा ब्रेकेज होगा क्या स्पिंडल घूमता रहेगा, प्रोडक्शन आएगा नहीं, न्यूमा फिल्म में सारी वेस्ट जाएगा, तो पावर का स्ट्रेस ही बढ़ जाएगा। तो ब्रेकेज कंट्रोल करना पड़ेगा। और इसके लिए आप एक बार मेरा जो एक टॉपिक था रिम फ्रेम ब्रेकेज, उस पर जाइएगा, आपको ब्रेकेज कैसे कंट्रोल करना है डिटेल में आपको मिल जाएगा। उसके बाद देखिए अवॉइड कंस्टेंट स्पीड। ये जो कंस्टेंट स्पीड है ये कारीगर लोग क्या करते हैं, ये बद, बदमाशी करके डाल देते हैं। कंस्टेंट स्पीड तो मशीन का प्रोविज़न है, जैसे ही कभी क्लीनिंग में गया चालू करना है, काउंट चेंज गया चालू करना, पूरी पूरी धागा चालू करना पड़ता है। दस पंद्रह मिनट का कंस्टेंट स्पीड मतलब आठ हज़ार नौ हज़ार डाल देंगे तो फटाफट गेटिंग हो जाएगा, उसी का फ़ायदा के लिए दिया हुआ। लेकिन उसका गलत इस्तेमाल तब होता है जब कारीगर कंस्टेंट स्पीड डाल देगा, आधा घंटा चाय पीने चला जाएगा, घूमने चला जाएगा, बाहर बैठेगा जाके, तो ये सब कंस्टेंट स्पीड अवॉइड करने का। कंस्टेंट स्पीड अननेसेसरी डालोगे तो प्रोडक्शन तो लॉस होगा, ऊपर पावर उतना ही खर्चा हो जाएगा जितना होनी चाहिए। तो ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है और कारीगर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, इसको ध्यान रखेगा। और वो मिनिमम टीपीआई टू यूज, आपको मालूम है टीपीआई अपन रिम फ्रेम में जितना कम यूज करेंगे उतना अपना पावर खर्चा कम रहेगा, लोड कम लेगा मोटर। तो मिनिमम कैसे करेगा टीपीआई, ये देखना। जैसे कभी कोई माल आपको मालूम है डबल होना है, आगे जाकर टीएफओ में या डब्ल्यू में डबल होना है, तो उस केस में रिम फ्रेम में टीपीआई कम रखिए, वो टीपीआई आप कंपनसेट कर दीजिए, टीएफओ में या डब्ल्यू में बढ़ा दीजिए, वो कवर हो जाएगा। और जितना कम से कम टीपीआई में चलाओगे कोई भी काउंट, उतना प्रोडक्टिविटी बढ़ेगा, उतना पावर कॉस्ट आपकी कम आएगा। Run O S T C always to reduce breakage, वही ब्रेकेज कम करने के लिए ओवरहेड हमेशा चालू रखिए, उसमें कम होगा। और use of proper ring traveller maintain schedule, ring traveller जो है प्रॉपर छल्ला डालेंगे जो प्रोफाइल का, और उसका शेड्यूल मेंटेन करेंगे, मतलब जितना दिन में चेंज होना चाहिए था उतना दिन में चेंज हो जाए, तब जाके ब्रेकेज वगैरह कम रहेगा। कुल मिलाकर प्रोडक्टिविटी बढ़ेगा तो आपकी कॉस्ट कम रहेगा, सारी मैटर यही चीज़ है। Doffing time reduce to minimum, doffing time समझ लो आठ घंटे में पाँच डफ आया, चार मिनट में डफ खुलना चाहिए, कोई दस मिनट लग गया, कोई पंद्रह मिनट लग गया, तो कुल मिला के प्रोडक्शन लॉस तो हो ही गया ना। प्रोडक्शन लॉस हो जाने से क्या होता है, आपकी पावर कॉस्टिंग बढ़ जाता है, क्योंकि उतना टाइम अपना लाइट जला, उतना टाइम अपना कंप्रेसर चला, वो सारी चीज़ बढ़ जाता है फिर। तो ये सब चीज़ ध्यान करने का। वेस्ट कंट्रोल, वेस्ट कंट्रोल इसीलिए लिखता हूँ, समझ लो आपकी न्यूमाफिल वेस्ट ज़्यादा बन गया, वो बोंडा वेस्ट ज़्यादा बन गया, तो फिर वेस्ट जाएगा, फिर मिक्सिंग में डालेगा, फिर वो माल आगे आएगा, फिर ब्रेकेज बढ़ेगा, तो वेस्ट भी कम से कम आए, मिनिमम आए तो बढ़िया है।
उसके बाद देखिए ऑटोकोनर, ऑटोकोनर सबसे बड़ा पॉइंट है कट्स कंट्रोल टू मिनिमम। जो ऑटोकोनर में अपना जो कट्स आता है, जो फॉल्ट काटता है, तो काउंट के हिसाब से या मटेरियल के हिसाब से कट्स कम से कम आना चाहिए। कट्स ज़्यादा आएगा, नंबर ऑफ स्प्लाइस बढ़ जाएगा, और नंबर ऑफ स्प्लाइस एक बार स्प्लाइस होगा तो बहुत एयर कंजप्शन होता है। एयर उसमें चाहिए ना, ऐसे एक धागा लेगा दूसरा धागा ऐसे खुल के मेंडिंग करेगा, मतलब स्प्लाइसिंग करेगा, तो उसमें एयर चाहिए। तो मिनिमम कट्स रखे तब जाके सही रहेगा। Drum adjustment properly, properly drum adjustment मतलब जैसे शिफ्ट चेंज में आप मेरा के वीडियो में जाना ड्रम एडजस्टमेंट का बताया गया, autoconer drum adjustment for ring frame production, उसमें आपको डिटेल समझ में आ जाएगा। और ड्रम एडजस्टमेंट प्रॉपरली करोगे तो कोई स्पिंडल खाली नहीं जाएगा, कहीं पे ज़्यादा माल नहीं होगा, ड्रम बैलेंस डिसबैलेंस नहीं होगा, बराबर स्मूथली चलता रहेगा ऑटोकोनर। आपकी उसमें वेस्ट वगैरह कम आएगा, एफिशिएंसी अच्छा आएगा, सब बढ़िया रहेगा। तो ड्रम एडजस्टमेंट भी इम्पोर्टेंट चीज़ है। मिनिमाइज रिवाइंडिंग, रिवाइंडिंग क्या होता है, जैसे कोई फॉल्ट पास हो गया, मतलब रंग गेटिंग धागा पास हो गया, मिक्सअप हो गया, हाँ कोई लोट पे धागा बन गया, तो इसको अपन को फिर बाद में फिर वो कोन अलग से छाट के रखना पड़ता है, फिर से रिवाइंडिंग करना पड़ता है पूरा पूरा कोन। उसमें रिवाइंडिंग करने से क्या होता है, अपना पावर कस्ट बहुत ही बढ़ जाता है, फिर से ऑटो कॉर्नर में फिर से चलाना पड़ता है, इसीलिए दिक्कत जाता है। और avoid D shape and half beads. Ring frame में रिम फ्रेम में कभी कभी देखना बॉबिन ऐसे बनता है, यहाँ बिल्कुल पतला हो गया, फिर इधर धागा आ गया, तो ये डी शेप हो गया। जैसे चौवन ग्राम का धागा चाहिए, चालीस ग्राम का आ गया, या आधी डब है, यहाँ से डब गिरा दिए, इतना बॉबिन मिला, तो नंबर ऑफ बॉबिन साइकिल बढ़ जाएगा ये ऑटो कॉर्नर में, तो प्रोडक्शन घट जाएगा, एफिशिएंसी घट जाएगा, पावर कट बढ़ जाएगा। वो तो वो दो चीज़ अवॉइड करना पड़ेगा, D shape and half beads. Next point देखिए, ये अपना मैं सिर्फ डिपार्टमेंट वाइज पॉइंट बता दिया था, ये हो गया। उसके बाद जनरल पॉइंट, मतलब जनरल पॉइंट मतलब सब डिपार्टमेंट के लिए ये लागू है। सबसे पहला देखिए अपना replace thirty six watt tube to eighteen watt LED bulbs. पहले ज़माने में क्या होता है, अपना ट्यूब लाइट लंबी लंबी छत्तीस वाट का बड़ा बड़ा ट्यूबलाइट पूरा रूफ में लगाते थे, और वो, वो ट्यूबलाइट लगाने से क्या होता है, मतलब बहुत जल्दी ख़राब भी होता है और पावर भी बहुत खर्चा होता है। वो आज के ज़माने में कोई भी नया प्लांट लगाता है, ट्यूबलाइट नहीं लगाता, वो एलईडी लाइट लगाता है, अठारह वोल्ट का, अठारह वाट का लगाता है।
उसमें ट्यूबलाइट से अच्छा लाइट भी होता है और बढ़िया दिखता है, वो पावर कंजप्शन कम रहता है। ये सबसे पहले ये करने का। अगर आपके प्लांट में ट्यूबलाइट है, आप इसको तुरंत रिप्लेस कर दीजिए, मतलब एलईडी बल्ब में रिप्लेस कर दीजिए। Fixing up inverter for fan motors, ring frame auto corner में जो पंखा वाला मोटर है उसमें इन्वर्टर का उपयोग करिए ताकि उसका Power Saving कराएगा। और वो इन्वर्टर और कहाँ कहाँ लगा सकते हो, ह्यूमिडिटी प्लांट का पंप मोटर में भी इन्वर्टर लगा सकते हो। और सिंपलेक्स का अगर पॉलिस्टर चलाते हो उसमें भी फैन में इन्वर्टर लगा सकते हो। इन्वर्टर जहाँ जहाँ लगाओगे पावर कॉस्ट कम आएगा, Power Saving होता है। All motors schedule checking of amperes, ये सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है। अपना जो पूरा मिल में जहाँ जहाँ मोटर लगा हुआ हर जगह एक शेड्यूल चेकिंग रहेगा, मोटर कितना करंट खींचता है। समझ लो एक रिम फ्रेम का मोटर 45 एम्पियर लेना चाहिए, वो 55 तक लेता है। तो उसमें क्या होता है, तो 55 एम्पियर लेगा तो वो करंट तो ज़्यादा खींचेगा, पावर खर्चा बढ़ेगा, कभी-कभी मोटर भी फूक जाएगा। तो इसीलिए ये बीच-बीच में शेड्यूल चेकिंग करना ज़रूरी है। शेड्यूल चेकिंग करने से आपको मालूम पड़ेगा मशीन का बेयरिंग जाम है या मोटर का रोटर में बेयरिंग जाम है, कहीं पे जो फॉल्ट होगा मालूम पड़ेगा, वो हाथों हाथ इलाज हो जाएगा। तो पावर चेकिंग इज़ मस्ट, ये शेड्यूल में डाल दीजिए कि इतना दिन के बाद ये मोटर चेक होगा। Air leakage to be checked regularly. Air leakage क्या होता है, देखो एयर लीकेज एक बहुत बड़ा टॉपिक है। उसमें क्या होता है, जैसे आप समझ लो आ, किसी पब्लिक हॉलीडे का दिन आप आ, प्लांट बंद किया, बंद करने से पहले एक टीम तैयार कर दीजिए, सात आठ फिटर फोरमैन का, मेंटेनेंस ऑफिसर का, मेंटेनेंस मैनेजर का टीम तैयार कर दीजिए। जैसे अपन शटडाउन करेंगे, अपन बंद करने जाएंगे मिल, तब कंप्रेसर पाँच सात मिनट के लिए ज़्यादा देर चला लेने का मशीन बंद करने का बाद, और वो पूरा तेज़ी से पूरा मशीन कवर कर लेंगे, कहाँ पाइप पाइप फटा है, कहाँ से हवा लीकेज होता है, वो आवाज़ ऐसे ही सू सू करके आवाज़ आता रहेगा। इसको डायरी में नोट कर लेंगे कि फलाना मशीन में फलाना नंबर पाइप ये जगह फटा हुआ या ड्राफ्टिंग जोन में ये पाइप फटा हुआ, सारी नोट करके रख लेंगे और इसको एक एक करके अटेंड कर देंगे। और ये एयर लीकेज जितना कवर करोगे उतना कंप्रेसर आपकी कम चलेगा। समझ लो आपकी एक पच्चीस हज़ार स्पिंडल में तीन कंप्रेसर चलाते हो आप एयर लीकेज कम कर दोगे तो दो कंप्रेसर फुल लोड में एक कंप्रेसर हाफाजल्डी चलेगा, मतलब दो कंप्रेसर पूरा चलेगा, दो कम, एक कंप्रेसर जो रहेगा ज़रूरत पर चालू होगा बंद हो जाएगा। तो इसमें आपको पावर का बहुत बचत होता है। तो ये एयर लीकेज बहुत बड़ा मैटर है, इसको ध्यान से हैंडल करिएगा। Use minimum lights, stop lights above stop machines. जैसे जैसे समझ लो अपना पास पच्चीस रिम फ्रेम है, अपन पांच रिम फ्रेम लेबर साइड में बंद किए तो उसका क्या करोगे, वो पांच रिम फ्रेम के ऊपर लाइट बंद करना पड़ेगा। लाइट बंद करोगे उतना पावर तो बचत कर पाओगे। उसके बाद में देखो आज पर requirement run R H plant, R H plant भी समझ लो अपनी जितना ज़रूरत है उतना चला है। जैसे बारिश का टाइम में अपन खाली रिटर्न चला लेंगे, वहाँ बंद रहेगा, सप्लाई बंद रहेगा, चलेगा। और गर्मी के टाइम में अपन जितना सप्लाई चाहिए, रिटर्न चाहिए, जितना आज पर नीड उतना चलाना। ठंडी के टाइम में जितना ज़रूरत है उतना चलाना। और जैसे पूरी प्लांट नहीं चल रहा है, फिफ्टी परसेंट प्लांट चल रहा है, तो आर एच प्लांट भी उसी हिसाब से चलाना। कभी कभी तो अपन ब्लोर कार्डिंग ड्राइंग सिंपलेक्स में मतलब प्लांट फुल टाइम नहीं चलाते, जब जब ज़रूरत पड़ता है, ज़्यादा दिक्कत होने लगता है तब चलाते हैं। और प्लांट हाफाजल्दी चलाने से क्या होगा, आज पर नीड के हिसाब से इसमें पावर बहुत खर्चा होता है, वो पावर खर्चा बहुत कम हो जाएगा। Reduce ring spindle weight आज minimum possible time, minimum possible. ये चीज़ क्या होता है, आजकल जो ऑटो डफिंग का मशीन आया था, कुछ मिल वाले क्या करते हैं, ऑटो डफिंग बंद कर दिए, लेकिन वो स्पिंडल चलाते रहते हैं। ऑटो डफिंग का स्पिंडल हेवियर रहता है नॉर्मल स्पिंडल से। अगर वही स्पिंडल चलता रहेगा उसमें पावर कंजप्शन बढ़ जाएगा, क्योंकि स्पिंडल का वजन बढ़ गया, इसे घुमाने के लिए जो ताकत चाहिए वो तो ज़्यादा ही होगा। तो इसीलिए कभी आप ऑटो डफिंग अगर समझ लो आप बंद करते हो, आपके किसी भी कारण से बंद करते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन इसको टाइम देख के एक एक मशीन का स्पिंडल चेंज कर देना चाहिए, नॉर्मल स्पिंडल डाल देना चाहिए, ऑटो डफिंग का स्पिंडल हटा देना चाहिए, उसमें आपको पावर कंजप्शन कम हो जाएगा। R H fan blade use light weight. जो ह्यूमिडिटी प्लांट का देखना आप, पुराना ज़माने में जो था ना, पूरा स्टील का ब्लेड रहता था, पूरा हेवी हेवी रहता था, इसे घुमाने में बहुत पावर खर्चा होता था। आजकल के ज़माने में एल्युमिनियम ब्लेड, आलोय का ब्लेड और फाइबर का ब्लेड आ गया। तो ह्यूमिडिटी प्लांट सिलेक्शन के टाइम में पावर कंजप्शन का आ, मतलब ध्यान रखें। अगर आपके पास गुंजाइश है, आप ब्लेड वगैरह चेंज कर सकते हो, थोड़ा सा खर्चा करके वो भी कर दीजिए, ताकि आपकी पावर कंजप्शन कम रहे। और लास्टली देखो, productivity to increase in all area, ये पॉइंट ध्यान रखिए।
हर एरिया में प्रोडक्टिविटी ज़्यादा है, जब प्रोडक्टिविटी ज़्यादा है तब जाके आपकी पावर कॉस्ट मेंटेन होगा। समझ लो आपने बिल्कुल स्पीड कम चला लिया हर जगह और बोलोगे पावर ज़्यादा आ रहा है तो वो तो आएगा ही है। तो हर जगह प्रोडक्टिविटी मैक्सिमम लेवल तक लेना पड़ेगा, तब जाके आपके ये होगा। लास्ट में देखो run back process as per ring frame, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है। समझ लो आपकी पच्चीस हज़ार स्पिंडल का मिल है, आप पंद्रह हज़ार स्पिंडल एक शिफ्ट में चला रहे हो, आपकी ज़रूरत नहीं है पूरा पीपाट्री चलाने का, वही पंद्रह हज़ार के हिसाब से ड्राइंग चलाइए, कार्डिंग चलाइए, सिंपलेस्ट चलाइए, तब जाके आपकी पावर बैलेंस होके चलेगा। अगर आप रिम फ्रेम कम चला के पीपाट्री पूरा चला दिया तो कोई फ़ायदा नहीं, उसमें पावर कॉस्ट बढ़ जाएगा। आज की पावर कॉस्ट का सब्जेक्ट टॉपिक मैं यहीं समाप्त करता हूँ और वो मेरे को उम्मीद है आप लोग वीडियो पूरा पूरा देखोगे और वो ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगेगा। Thank you.